जो एक सेभी ने concern दिखाया था, Amphi ने जो थोड़ा बहुत हम कह सकते एक तरीके से एक alert किया और फिर एक stress test हुआ, तो क्या इस stress test का ही नतीजा है कि small cap में इस बार inflow की जगा outflow हुआ है पुनम? जो सेभी का जो crackdown हुआ small cap पे और बड़ी बड़े शब्द यूज करें गए small caps के लिए कि बहुत फ्रॉथ है और over valuation है उस वज़े से एक investor में panic देखा गया और उस वज़े से definitely a major कारण यही है कि small caps में valuation हमेशा से ही एक चिंता जनक हम दिखाते हैं हमेशा ही आपने अपन जब भी show करते हैं we have always discussed about small cap allocation, mid cap allocation in a portfolio तो हम यही कहते हैं कि आप 15-20% ही रखें उसमें ज्यादा ना रखें बट हुआ यह स्वाती कि एक investor बहुत इसमें excitement में कि 70% तक returns बन रहे थे पिछले दो साल में तो हमारा 50% portfolio, 60% portfolio small cap, mid cap में करिए जो कि as a advisors, as a distributor हम मना करते हैं कि यह इतना sector में एक category में निवेश नहीं करना चाहिए क्योंकि यह small cap है ही ऐसा एक risky, the most aggressive kind of the category एक में एक में स्वाओ का था में इंगघ